नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से इस चैनल पर। How are you? आशा करते हैं आप सब ठीक है। तो शायद आप जानते होंगे, शायद नहीं, कल के दिन यानी कि 22 जून मेरे पिताजी का जन्मदिन था, the late mister Tom Alter. अगर वो हमारे साथ होते तो 73 साल के होते। He would have turned 73 yesterday. तो कल सुबह मेरे फोन पे कई व्हाट्सएप मैसेजेस आने लगे, दोस्तों से, फैमिली वालों से, कॉलीग से, और फिर Twitter, Facebook और Instagram पे कुछ लोगों ने मुझे टैग किया। ये देखकर दोस्तों मैंने डिसाइड किया कि पिताजी की एक तस्वीर social media पे अपलोड करता हूं और उन सभी लोगों को thank you कहूंगा जो उन्हें याद कर रहे थे। तो एक खूबसूरत तस्वीर शेयर किया मैंने कल, जो कि मेरी बहन की शादी के दिन खींची गई थी अमेरिका में back in 2014। It's a personal favourite. और दोस्तों तुरंत जो कमेंट्स आने लगे, जो इज्जत, जो सम्मान मेरे पिताजी के लिए लोगों से आने लगा, ये देखकर I was overwhelmed. मतलब इतने सारे अनजान लोगों की बातें सुनकर, उनके कमेंट्स पढ़कर, it was overwhelming frankly. मेरे पिताजी को गुजरे दोस्तों 6 साल होने वाले हैं और इतने लोग उन्हें याद करते हैं। उनकी एक्टिंग, उनके रोल्स, उनके इंटरव्यूज, उनकी, उनकी उर्दू शायरी, उनका क्रिकेट के लिए प्यार। हजार से ज्यादा कमेंट्स मेरे उस Twitter पोस्ट पे आए हैं दोस्तों, जहां इतने सारे अनजान लोगों ने लिखा कि हम सभी टॉम साहब को याद करते हैं, उन्हें आज भी दिल में बसा के चलते हैं। बहुतों ने पिताजी के चुनिंदा यादगार रोल्स के बारे में लिखा, shaktimaan के महागुरु से लेकर जुनून के केशव कलसी और कैप्टन व्योम के vishwapramukh तक। सैमुअल सर फ्रॉम यहाँ के हम Sikandar on Doordarshan, a favourite of many many people. Charles Spencer from Zabaan Sambhal Ke, Moosa from Parinda, early 2000s के हातिम सीरियल से उनका किरदार, the 90s DD serial Jugalbandi, his various stage performances from the 1980s until his death in 2017, उनके इतने सारे थिएटर शोज, उनकी उर्दू, उनकी शायरी, sachin tendulkar का पहला टीवी इंटरव्यू जो मेरे पिताजी ने 1989 में लिया था, उनके न्यूज़पेपर, मैगजीन, कॉलम्स, आर्टिकल्स, इतने अनजान लोगों के कमेंट्स पढ़ के जिनको मेरे पिताजी ने किसी तरह से प्रभावित किया, ये देखकर दोस्तों मैं इमोशनल हो गया। और फिर इतने सारे कमेंट्स आए कि कैसे किसी की मुलाकात मेरे पिताजी से हुई थी, उनके साथ अनसुने किस्सों के बारे में जानना, किसी लाइब्रेरी में, किसी कैफे में, किसी बुक स्टोर में उनसे मुलाकात, एयरपोर्ट पे, ट्रेन स्टेशन पे, सड़क किनारे, कोई क्रिकेट मैच के बीच जिसे मेरे पिताजी खेले थे। एक शख्स ने लिखा कि वो पिताजी से एयरपोर्ट पे मिले थे और उनसे पूछा कि सर क्या मैं आपको एक कप कॉफी पिला सकता हूं, और फिर कैसे उन्होंने 20 मिनट बिताए मेरे फादर के साथ। किसी और ने बताया कि वो स्टूडेंट थे और मेरे फादर उनके स्कूल आए थे चीफ गेस्ट बन के। तो किसी ने बताया कि उन्होंने एक क्विज में हिस्सा लिया था, quiz show back in the day, जहां मेरे फादर आए थे। किसी के एनुअल डे पे वो आए थे।
एक ने बताया कि कैसे वो मेरे पिताजी से ट्रेन स्टेशन पे मिले और उनका ऑटोग्राफ लिया। कईयों ने कहा कि कैसे पिताजी ने उनका हौसला बढ़ाया था जब वो अपने करियर की शुरुआत कर रहे थे। और इतने सारे अनजान लोगों से पिताजी के लिए प्यार, सम्मान और इज्जत देकर मुझे बहुत अच्छा लगा दोस्तों। और इतने कमेंट्स पढ़कर मुझे हैरानी होती है कि कितने सारे लोगों को उन्होंने किसी ना किसी तरह से प्रभावित किया। और साथ साथ दोस्तों ये देखकर आंखें नम हुई कल। फिर कुछ जाने माने शख्स ने भी कमेंट किए, मैसेज भेजे, जैसे कि कमेंटेटर हर्षा भोगले, जिन्होंने पिताजी के साथ काफी काम किया था नाइंटीज में, विजय वर्मा द एक्टर, जो मेरे पिताजी के शागिर्द थे पुणे के फिल्म इंस्टीट्यूट में और जिन्होंने मुंबई आके पिताजी के साथ काफी थिएटर किया, ऋचा चड्डा, अनूप सोनी, निक्की बेदी, वीरदास। तो इतना सारा प्यार देखकर मुझे एहसास हुआ कि हाँ यार, पिताजी ने इतना कुछ हासिल किया अपने करियर में और उससे आगे। और ये दोस्तों, ये सोचने वाली बात है कि कितने लोगों पर इंपैक्ट छोड़ा उन्होंने, और ये जो लेगेसी जो मुझे विरासत में मिली है, ये कितनी बड़ी जिम्मेदारी है। मैं तो इसके लायक हूं ही नहीं, क्योंकि पिताजी के सामने मैं क्या हूं, मैं तो कुछ भी नहीं हूं। फिर भी बहुतों ने लिखा कि जेमी, तुम एक महान शख्स के बेटे हो, तुम्हारे कंधों पे जो लेगेसी है वो तुम्हें आगे ले जानी है। टॉम साहब, टॉम साहब आप में जिंदा है। तो शुक्रिया दोस्तों उन सभी को जिन्होंने वो लिखा, जिन्होंने मुझे उस नजरिए से देखा। कोशिश करेंगे जितनी भी अपनी बस की बात है, क्योंकि ऐसा एक भी दिन नहीं गया है दोस्तों सितंबर 29 2017 से जब मैंने पिताजी को याद नहीं किया। हर साल उनके जन्मदिन पर मैसेज आते हैं, social media पे लोग मुझे टैग करते हैं, और कल के उस इमोशनल आउटपुरिंग को देखकर मुझे पूरा यकीन है कि tom alter साहब सदा अमर रहेंगे। तो शुक्रिया आप सभी को जिन्होंने उन्हें कल याद किया, आज याद किया। Love you all, take care, जय हिंद।